हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% क्वालिटी ऑफ फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग CBSE बोर्ड से हैं तो आप लोगों के लिए है Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल, लेकिन अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो आप लोगों के लिए Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक आपको पढ़ाया जाता है एकदम फ्री और एकदम क्वालिटी वाइज एजुकेशन दी जाती है। इतना ही नहीं, यहां पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस, और आप लोगों को अगर हमारी ई बुक्स या E-Notes अवेल करने तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। सर वो सब तो ठीक है, लेकिन आज के लेक्चर में आप लेके क्या आए हो? तो आज के इस लेक्चर में मैं लेके आया हूं क्लास टेंथ, सर क्लास टेंथ नहीं क्लास नाइन्थ, टेंथ में अगले साल जाएंगे sir. Sir class ninth mathematics linear equations in two variable, जो कि आपका चैप्टर नंबर फोर है, उसमें हम लोग बात करेंगे NCERT example third and fourth की, ठीक है। तो थर्ड एंड फोर्थ एग्जाम्पल तो बढ़िया तरीके से हम लोग समझ लेते हैं। आ जाइए अब सर एग्जाम्पल नंबर थर्ड, आपकी टेलीफोन स्क्रीन, आपकी मोबाइल स्क्रीन, आपकी एलईडी स्क्रीन, अगर एलईडी पे मेरे को देख रहे हो तो ये रहा sir. Sir find four solutions of the equation x plus two y बराबर सिक्स। अब हमें इसके चार सोल्यूशन निकालने हैं इस इक्वेशन के। एक बात समझना, इसके चार क्या मैं चालीस, चार सौ, चार हजार और चार लाख सोल्यूशन निकाल के दिखा सकता हूं। क्यों? क्योंकि सर ये है linear equation in two variable, और sir linear equation in two variable में आपके पास इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस पॉसिबल हैं। तो सर यहां पर चार सोल्यूशन बोले ना, मैं सर चालीस लाख निकाल के दे सकता हूं, समझ रहे हो बात को? और उससे भी ज्यादा इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस मैं यहां पे कैलकुलेट करके दे सकता हूं। चलो अब यहां पर हमें इस क्वेश्चन को कैसे करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा to find solution of given equation we have to substitute different values of x and y. कहने का मतलब क्या है वो समझना। अगर आपको यहां पर सोल्यूशन निकाल लेना गिवन इक्वेशन के, तो आपको यहां पे डिफरेंट वैल्यूज रखनी पड़ेंगी, डिफरेंट वैल्यूज सब्स्टिट्यूट करनी पड़ेंगी x और y के लिए, ठीक है। अब जैसे इक्वेशन है आपके पास x प्लस टू वाई बराबर सिक्स, आ जाओ भैया देखते हैं।
X plus two y बराबर सिक्स। पहला केस देखना, आपको सबसे पहले अगर कोई भी इक्वेशन में बोले डिफरेंट सोल्यूशन निकालो, आप एक बात तो दिमाग में बिठा लो कि एक बार मैं x बराबर जीरो रखूंगा ही रखूंगा तो मेरे पास y की वैल्यू आएगी। एक बार मैंने x जीरो रख लिया, अब मैं y जीरो रखूंगा तो मेरे पास x की वैल्यू आएगी। ये कॉमन सोल्यूशन होता है कि भैया अपन लोग एक बार x की वैल्यू जीरो रखें तो y की वैल्यू आएगी, एक बार y की वैल्यू जीरो रखो तो x की वैल्यू आएगी। तो दो सोल्यूशन तो आपके ऐसे ही तैयार हो गए कि नहीं हो गए? हो गए सर। अब बाकी के बचे दो, तो उसके बारे में बाद में बात करेंगे। पहले तो हम यहां पर रखेंगे x बराबर जीरो, ठीक है। वी सब्स्टिट्यूट x बराबर zero in given equation, then y कितना आएगा वो समझना। x बराबर जीरो जब आपने इस इक्वेशन में रखा तो देखो ये हो गया आपके पास जीरो प्लस टू वाई बराबर कितना सिक्स, मतलब कितना सर टू वाई बराबर सिक्स, और सर y बराबर कितना आ गया आपके पास थ्री आ गया। तो हमने ये देखा कि zero comma three is a solution of the given equation. क्या बोल रहा हूं मैं, जीरो कॉमा थ्री, ये एक सोल्यूशन निकल के आ गया। अब आ जाओ जरा दूसरा सोल्यूशन देखो। अब आ जाओ, आपके पास इक्वेशन है x प्लस टू वाई बराबर सिक्स, ठीक है सर। अब आपको एक बार x बराबर जीरो रख दिया, अब एक बार y बराबर जीरो रखो। चलो एक बार y बराबर जीरो रखो। जैसे ही आपने y बराबर जीरो रखा तो देखो क्या हुआ सर, यहां पर हुआ x plus two multiply by zero बराबर सिक्स। अरे समझे कि नहीं समझे? समझ गए सर। एक बार कहूं उन्होंने x बराबर जीरो रख दो तो y बराबर की वैल्यू आ गई, एक बार सर y बराबर जीरो रख दो तो सर x बराबर की वैल्यू आ गई। सर आप गांव की भाषा में बात करो, अरे एंटरटेनमेंट भी तो होना चाहिए ना थोड़ा बहुत, ठीक है सर। तो सर यहां पर हो गया x बराबर सिक्स, डन है। तो हमने क्या क्या रखा भैया, अब हमारे पास सोल्यूशन आ गया सिक्स कॉमा जीरो। आप देखते जा रहे हो, एक आया जीरो कॉमा थ्री, एक आया सिक्स कॉमा जीरो। अब तीसरा सोल्यूशन निकाले, बोले हाँ सर, सर मजा आ रहा है सोल्यूशन निकालने में। मैंने बोला भैया बहुत शानदार, पढ़ाई में मजा ही आता है देखा जाए तो। हाँ सर, पढ़ाई में बोरिंग नहीं लगता सर, अगर टीचर इंटरेस्टिंग हो तो पढ़ाई में कभी बोर नहीं लगता, ये बात ध्यान रखना है ना। अगर टीचर इंटरेस्ट ले रहा है, बच्चा इंटरेस्ट ले रहा है, तो पढ़ाई कभी भी बोरिंग नहीं है, ध्यान रखना। अब सर एक बार हमने x जीरो रखा तो y की वैल्यू आ गई, y जीरो रखा तो x की वैल्यू आ गई। अब क्या करने वाले, मैंने बोला अब इक्वेशन लो फिर से, क्योंकि चार सोल्यूशन निकालने, चार, और वो भी अलग अलग।
सेम नहीं होने चाहिए, ठीक है सर। अब हम एक काम कर रहे हैं कि x बराबर सर हम टू ले रहे हैं। अब हम x बराबर टू ले रहे हैं तो y की वैल्यू देखते हैं कितनी आएगी। चलो टू जैसे ही आपने डाला तो यहां पर हो गया टू प्लस टू वाई बराबर कितना सिक्स, तो टू जैसे ही राइट साइड में गया तो टू वाई बराबर हो गया फोर, क्योंकि सिक्स माइनस टू फोर, और y बराबर कितना आ गया टू। समझ गए क्या? अरे समझ गए क्या? समझ गए सर। तो जैसे ही हमने x की वैल्यू को टू डाला, y की वैल्यू फटाक से कितनी आ गई, टू आ गई, ठीक है। अब आप एक वैल्यू तो खुद सोचना पड़ेगा, एक वैल्यू तो आपको खुद ना खुद सोचना पड़ेगा। क्या सोचा? बोले सर देखो इस बार आप थोड़ा ट्राई करके देख लेते हैं सर, x प्लस टू वाई बराबर सिक्स है, कुछ ना कुछ तो सर ट्राई करके देखते हैं। सर यहां पर हमने x बराबर जीरो लिया, फिर y बराबर जीरो लिया, फिर x बराबर टू लिया। अब सर y बराबर कितना लूं? तो मैंने बोला y बराबर कुछ भी ले लो, आप कुछ भी ले लो। तो सर एक काम करता हूं, y बराबर वन ले लूं क्या? मैंने बोला हाँ ले लो, y बराबर वन ले लो। तो जैसे ही आपने y बराबर वन इसमें डाला, देखो क्या होगा सर, x प्लस टू वन जा टू बराबर कितना सिक्स, टू जैसे ही राइट साइड में गया तो x बराबर आ गया आपके पास फोर। समझे क्या? अरे समझ गया सर। तो सोल्यूशन क्या निकल के आया? सोल्यूशन निकल के आया सर, जब हमने y को वन रखा तो x फोर आ गया। अब समझना बात को, zero comma three, six comma zero, two comma two, four comma one are the four solution of this equation. क्या लिख दोगे लास्ट में? बस आपको लास्ट में एक चीज लिखनी है, बस आपको लास्ट में एक चीज लिखनी है, वो मैं आपको करवा देता हूं, ठीक है। क्या क्या लिखोगे? Zero comma three, six comma zero, two comma two and four comma one are solution of given linear equation in two variable या गिवन इक्वेशन लिख देता हूं मैं। समझ गए? तो बस आपके पास ये आ गया फाइनल आंसर। जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो भाई। हो गया? हो गया सर, ठीक है। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन हो गया, अब क्या है हमारे पास? अब नेक्स्ट क्वेश्चन करना है। अब क्या करना है भैया? अब नेक्स्ट क्वेश्चन करना है। अब सर यहां पे हमें दो सोल्यूशन निकालने for each of the following equation. दो दो सोल्यूशन निकालने सर, दो दो सोल्यूशन तो आसानी से निकल जाएंगे सर। अगर बात करूं ये वाली इक्वेशन में, तो एक बार मैं x बराबर जीरो ले लूंगा तो y की वैल्यू आ जाएगी, एक बार y बराबर जीरो ले लूंगा तो x की वैल्यू आ जाएगी। ये निकल गए दो सोल्यूशन। मैंने बोला वेरी गुड वेरी गुड, बहुत शानदार। अब आ रहा है मजा, अब आ रहा है ना मजा? हाँ सर अब आ रहा है मजा, ठीक है। अब दो सोल्यूशन निकालो, पहली इक्वेशन ले लो four x three y twelve क्या लिखोगे सर? सेम टू सेम कहानी। To find solution of given equation we have to substitute different values of x and y. ठीक है, ठीक है सर। अब एक बात देखना, मैं क्या कर रहा हूं, एक बार x बराबर जीरो लूंगा तो y की समथिंग कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी, ये बात पक्की है। अब लेके देखो, x की जगह पे हम कितना रख रहे हैं, जीरो रख रहे हैं, प्लस थ्री मल्टीप्लाई बाय y बराबर कितना, बारह। सर फोर जीरो जा जीरो, और सर थ्री वाई बराबर कितना हो जाएगा आपके पास, ट्वेल्व हो जाएगा, और y बराबर कितना आ जाएगा आपके पास, फोर आ जाएगा। ठीक है, ठीक है सर। अब ये बात तो क्लियर हो गई सर कि जीरो कॉमा फोर हमारा क्या निकल गया, एक सोल्यूशन निकल गया। समझ रहे हो, जीरो कॉमा फोर हमारे पास एक सोल्यूशन निकल गया कि जब आपने x बराबर जीरो डाला तो y की वैल्यू फोर आ गई। अब दूसरा सोल्यूशन निकालने के लिए तैयार है क्या? ठीक है सर, दूसरा सोल्यूशन निकालो। अब आपने x बराबर जीरो रखा तो y की वैल्यू आई, अब मैं बोल रहा हूं y बराबर जीरो रखो। ओके सर, y बराबर जीरो रखो और देखो x कितना आता है। सर काय में रखना है y बराबर जीरो? अरे मैंने बोला इसी इक्वेशन में रखना है भैया। ठीक है सर, रखता हूं। Sir four x plus three multiply by zero बरोबर मेरे पास बारह। सर थ्री जीरो जा जीरो, सर फोर एक्स बराबर कितना हो जाएगा मेरे पास ट्वेल्व, और एक्स बराबर कितना हो जाएगा सर फोर थ्री जा ट्वेल्व। समझ गए क्या बात को सर? बढ़िया बेहतरीन तरीके से समझ गए, बहुत शानदार तरीके से समझ गए। तो आपके पास सोल्यूशन क्या क्या हो जाएगा sir? Three comma zero. Sir three comma zero क्यों? अरे क्योंकि x का मेंबर पहले आता है। याद करो हमारा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ा था कि हमारा x का मेंबर पहले आएगा और y का मेंबर बाद में आएगा, और क्योंकि एक ऑर्डर में जमे हुए इसलिए हम इसको ऑर्डर्ड पेयर भी कहेंगे। ठीक है, हो गया बढ़िया तरीके से, बहुत शानदार। यहां पर ऐसे करके थोड़ा सा लाइन खींच के यहां नीचे लिख देता हूं कि zero comma four and three comma zero are two solution of given equation.
ठीक है, बढ़िया तरीके से, ठीक है सर। तो ये हो गया आपके पास आंसर। ऐसे करके हमको आना पड़ेगा वहां पे, ऐसे करके आओगे तो ही मजा आएगा, अगर ऐसे करके नहीं आओगे तो मजा नहीं आएगा भाई। ठीक है, ठीक है सर। सर अब क्या करना है, मैंने बोला आगे बढ़ेंगे और क्या करेंगे। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। तो आगे आप कर रहे हैं हम लोग सेकंड वाला, ठीक है, केस तो वही करेंगे हम लोग। आ जाओ, समझते हैं जरा सा। इस बार इक्वेशन बस अलग है। क्या इक्वेशन है सर? सेकंड क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, two x plus five y बराबर जीरो। क्या क्या क्या, two x plus five y बराबर जीरो। सर एक बार एक्स की वैल्यू जीरो डाली आपने, एक बार आपने एक्स की वैल्यू जीरो डाली तो सर वाई की वैल्यू कितनी आएगी? देखो जैसे ही मैंने एक्स की वैल्यू जीरो डाली प्लस मेरे पास फाइव वाई बराबर जीरो, तो ये पूरी जीरो हो गई, मतलब फाइव वाई बराबर जीरो। अरे मतलब y बराबर जीरो, मतलब कि y बराबर जीरो। अच्छा अब आपके पास x बराबर जीरो रखने पर y बराबर जीरो आया। अब मैं बोल रहा हूं कि जैसे ही आप y बराबर जीरो इस इक्वेशन में डालोगे ना, जैसे ही आप y बराबर जीरो इस इक्वेशन में डालोगे ना, तो x बराबर मालूम है कितना आएगा, खुद सोचो। जैसे ही आप y बराबर जीरो इसमें डालोगे तो आपके पास x बराबर भी जीरो आएगा, तो ये दोनों तो कॉमन सोल्यूशन हो गए। तो अब अगर हम x बराबर जीरो रख रहे हैं तो y जीरो मिल रहा है, अगर हम y जीरो रखेंगे तो ऑब्वियसली x भी जीरो मिलेगा। तो आपको इस वैल्यू के अब अलावा कोई दूसरी वैल्यू रखनी पड़ेगी मेरे दोस्त, आपको इस वैल्यू के अलावा आपको कोई दूसरी वैल्यू रखनी पड़ेगी, क्योंकि ये आपके पास इक्वेशन ही कुछ इस तरीके की दी है। समझ गए बात को? समझ गए सर। चलो तो अब x की वैल्यू क्या रखोगे ऐसी जो y की वैल्यू आपके पास आ जाए। सर अब हम x की वैल्यू तो रख चुके हैं, चाहो तो फिर से एक x की वैल्यू रख लो। तो x की वैल्यू सर इस बार हम रख रहे हैं फाइव, और देखते हैं सर y की वैल्यू कितनी आती है। तो जैसे ही आपने x की वैल्यू फाइव रखी तो two multiply by five plus five y is equals to zero. Sir five two ज़ा ten plus five y is equals to zero. Sir ten right side में गया तो फाइव वाई बराबर माइनस का टेन और सर y बराबर माइनस का two. Simple sir, very simple, very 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 simple. तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो x बराबर जीरो पर y बराबर जीरो आया, आया सर। और यहां पर अगर बात की जाए तो x बराबर फाइव पर y बराबर माइनस टू आया, आया सर। तो आप क्या बोल सकते हो कि zero comma zero and five comma minus two, Are two solutions of given equation. पक्का? एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट तो बनता है भाई, बनता है बनता है बनता है, एक बार प्यारा वाला स्क्रीनशॉट तो बनता है। हो गया क्या? पक्का? ठीक है सर, हो गया। तो जैसे ही अब हो गया तो अब हम कौन सा वाला करेंगे सर? थर्ड वाला डिस्कस करेंगे, क्योंकि सर ये तो आपके पास अलग ही दिख रहा है, ये तो आपके पास सर अलग ही दिख रहा है। तो मैंने बोला कोई दिक्कत नहीं है, मैं हूं ना, करवाऊंगा। एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट लो। हो गया क्या? हो गया सर। सर अब करते हैं हम लोग थर्ड वाला, क्योंकि सर थर्ड वाला अभी आपने थोड़ी देर पहले ही होमवर्क दिया, पर अब आप बोल रहे हो करना है, तो सर आपने बोला करना है मतलब करना है। ठीक है भैया, चलो करते हैं, घबराने की बात नहीं है, बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन है। Sir three y plus four बराबर zero, three y plus four बराबर जीरो। सर एक बात बताओ पहले तो, चैप्टर का नाम है sir linear equation in two variable. Sir यहां पर है एक वेरिएबल, सर ये कैसे होगा? मैंने बोला समझो बात को, बोल रहा है एक वेरिएबल पर चैप्टर का नाम है दो वेरिएबल, तो हम दूसरा वेरिएबल लगा नहीं सकते क्या? सर लगा सकते हैं, आपने हमें सिखाया है कि सर यहां पर हमको क्या करना पड़ती, हमको यहां पर एक जीरो लगानी पड़ती, मतलब कि सर इसको हम लिख सकते हैं zero x plus three y plus four बरोबर जीरो। अरे सर उससे क्या हुआ? मैंने बोला जीरो इंटू एक्स तो जीरो ही हो गया, बचा अपने पास थ्री वाई प्लस फोर बराबर जीरो। ओके सर, सर अब हम क्या करें? तो मैंने बोला देखो एक बार एक्स बराबर जीरो तो रखो ही, ठीक है। तो सर अब आपके पास वो सब लिख देंगे सर हम जो भी है। एक बार सर x बराबर जीरो रखो तो y बराबर देखते कितना आता है। जैसे ही आपने जीरो रखा तो जीरो के बाद y की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है sir zero plus sir three y plus four बराबर जीरो। तो सर अब आपके पास y की वैल्यू आ जाएगी कितनी, माइनस का फोर बाय थ्री, ठीक है सर। सर ये एक सोल्यूशन कहलाएगा क्या? मैंने बोला क्यों नहीं कहलाएगा, बिल्कुल कहलाएगा, ये आपके पास एक सोल्यूशन बिल्कुल कहलाएगा, ठीक है। तो आपके पास x बराबर जीरो रखने पर y की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का फोर बाय थ्री, ठीक है सर। तो एक सोल्यूशन आपके पास निकल गया क्या सर? एक सोल्यूशन मेरे पास निकल गया जो है जीरो कॉमा माइनस का फोर बाय थ्री, ठीक है सर। सर अब क्या करूं? तो मैंने बोला एक सोल्यूशन तो आ गया, अब x की कोई ऐसी वैल्यू सोचो जिसमें आपको y की वैल्यू मिल जाए, ठीक है सर। सर y की नहीं सोच सकता? मैंने बोला y की भी सोच सकते हो, लेकिन इस केस में क्या y की मत सोचो, क्योंकि y की अगर कुछ ना कुछ वैल्यू सोचोगे तो आप x की वैल्यू तो यहां से निकाल ही नहीं पाओगे। तो x की वैल्यू रखो, लेट सपोज मैंने x की वैल्यू वन रख दी, कुछ भी रखोगे वो तो जीरो होनी है, ठीक है। X की वैल्यू आपने क्या रख दी, x की वैल्यू आपने वन रख दी, तो जैसे ही आपने x की वैल्यू वन रखी आपके पास तुरंत क्या आया सर, तुरंत आया आपके पास zero plus three y प्लस फोर बराबर जीरो, देख पा रहे हो आप, ठीक है। अब आपके पास यहां से क्या आ जाएगा, थ्री वाई बराबर माइनस का फोर और वाई बराबर आ जाएगा आपके पास माइनस का four by three. Simple, very simple sir. Solution क्या निकल के आ जाएगा, वन कॉमा माइनस का फोर बाय थ्री। अब ऐसा क्यों हो रहा है, y की वैल्यू सेम क्यों आ रही है? क्योंकि आप देखो x की वैल्यू कुछ भी रखो, दुनिया भर की रखो वैल्यू, वन रखो, टू रखो, थ्री रखो, फोर रखो, फाइव रखो, सिक्स रखो, सेवन रखो, एट रखो, नाइन रखो, टेन रखो, जब वो चीज जीरो से मल्टीप्लाई होगी तो यहां पर तो पूरी वैल्यू जीरो हो जाएगी। डन सर। तो यहां से आप y की वैल्यू निकाल लोगे आसानी से, निकाल लेंगे सर। दस zero comma minus four by three and one comma minus four by three is a solution of given equation. समझ गए, समझ गए सर। तो ये दो सोल्यूशन आपके पास आ गए। देखो एक सोल्यूशन ये है और दूसरा सोल्यूशन ये है, तो ये है आपके पास दो सोल्यूशन बाबू। क्लियर है? भयंकर तरीके से क्लियर है सर, भयंकर तरीके से क्लियर है। ये पता नहीं क्या बन गया, लेकिन इसको सही तो करना पड़ेगा। ठीक है सर, बढ़े आगे बढ़े, बढ़ते सर। तो चलो इतना हो गया, अब इसके पास बचा ही क्या, खत्म सर। सर बहुत शानदार तरीके से एग्जाम्पल नंबर थ्री और एग्जाम्पल नंबर फोर आ गए और बढ़िया तरीके से सर सारी चीजें हो गई। तो बस यही तो काम है Magnet Brains का कि आपको प्रोवाइड करना हंड्रेड परसेंट क्वालिटी और फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक, अगर आप लोग इंग्लिश मीडियम CBSE बोर्ड से हैं तो। लेकिन सर अगर मैं हिंदी मीडियम से हूं तो मैं क्या करूं? तो घबराने की बात नहीं है, आप लोगों के लिए है Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे आपको प्रोवाइड की जाती है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन। सर वहां पर कौन कौन से बोर्ड कवर किए जाते हैं? तो वहां पर आपके कवर किए जाते हैं हमारे दो तरीके के, एक तो भैया इंग्लिश मीडियम चैनल अलग है और हिंदी मीडियम अलग है। इंग्लिश मीडियम में अभी आप पढ़ ही रहे हो और हिंदी मीडियम में आप पहुंच जाओगे हिंदी मीडियम चैनल पे, जिसमें कवर किए जाते हैं आपके इंग्लिश मीडियम से अगर आप हैं तो CBSE बोर्ड, ठीक है, और ज्यादा से ज्यादा एमपी बोर्ड। अरे क्यों भैया? क्योंकि सर CBSE बोर्ड और एमपी बोर्ड का सिलेबस तो लगभग सेम ही है सर, लगभग क्या आप तो ncert रन हो रही है। चलो तो सीबीएस हिंदी मीडियम में आपका कवर किया जाता है CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. अब यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और आपका एमपी बोर्ड तो बढ़िया तरीके से कवर किया जाता है हिंदी मीडियम में। साथ ही साथ हमारे कुछ और भी कोर्सेज है जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। आप हमारे यूट्यूब चैनल पे हमेशा आ जाते हैं, बढ़िया तरीके से आइए पढ़िए, लेकिन वीडियो को एटलीस्ट लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो करिए। हाँ मैं, मैं तो ये बोलता हूं कि अगर पसंद आए तो ही करना, वरना मत करना। ठीक है सर, हम नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो पसंद नहीं आया, ऐसा कुछ है तो बता देना कमेंट में एक बार। ठीक है सर, प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां से आपको मिल जाएंगे Magnet Brains के लेक्चर्स एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में, मतलब कोई भी टीचर के, कोई भी क्लास के, कोई भी लेक्चर, कोई भी सब्जेक्ट के, कोई भी टॉपिक आप देख सकते हो। कम्युनिटी के ऑप्शन पे नजरें बना के रखें क्योंकि यहां पर आता है Magnet Brains का अपडेट। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, ग्रैब E-Notes के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां से आप हमारे E-Notes अवेल कर सकते हैं, आप वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। अगर आपको हमें ज्वाइन करना है तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज की पढ़ाई करते रहें क्योंकि वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.